गुजरात विधानसभा चुनाव के चलते राज्य का सियासी पारा गरमाया हुआ है। सभी दलों की तरफ से वार पलटवार का दौर भी जारी है और सभी दल अपनी अपनी जीत का दावा करते हुए चुनावी रण में कूद पड़े हैं। लेकिन इस दंगल में बीजेपी की मुश्किलें बढ़ी हुई हैं और अब एक नए मामले में पार्टी उम्मीदवार रिवाबा विपक्ष के निशाने पर आ गई हैं। आखिर क्या है विवाद, देखिए रिपोर्ट। गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए एक और पाँच दिसंबर को मतदान होना है, जिसके चलते ही गुजरात में इन दिनों सियासत गरमाई हुई है और विपक्ष और सत्ताधारी पार्टी के बीच वार पलटवार का दौर जारी है। इसी बीच अब जामनगर उत्तर सीट से बीजेपी की उम्मीदवार Rivaba Jadeja ने एक मुद्दा विपक्ष के हाथ में थमा दिया है और अब विपक्ष रिवाबा को जमकर घेर रहा है। दरअसल उन्होंने चुनाव प्रचार के पोस्टर में टीम इंडिया के क्रिकेटर और अपने पति Ravindra Jadeja की भारतीय टीम की जर्सी में फोटो का इस्तेमाल किया है, जिससे एक और नया विवाद पैदा हो गया है। सोशल मीडिया पर किए गए उनके एक पोस्ट में उन्होंने लिखा कि आप भी इंडिया के ऑलराउंडर क्रिकेटर मिस्टर जडेजा के रोड शो में जुड़ सकते हैं। अब उनके इस पोस्ट से सियासी घमासान शुरू हो गया है। आपके विधायक नरेश बालियान ने उनकी कड़ी आलोचना की। उन्होंने कहा कि पहले भारतीय खिलाड़ी राजनीति से दूर रहते थे, लेकिन अब वो भी खुलेआम राजनीति कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी ने इस क्षेत्र को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। हालांकि ये पहला मौका नहीं है जब रिवाबा किसी विवाद में घिरी हो। इससे पहले उन पर चुनाव प्रचार में बच्चों का इस्तेमाल करने का आरोप लगा था और ये आरोप किसी और ने नहीं बल्कि Ravindra Jadeja की बहन और कांग्रेस नेता नैना जडेजा ने लगाया था। इतना ही नहीं, रिवाबा के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में शिकायत भी की गई थी। यानी रिवाबा को चुनाव प्रचार के दौरान लगातार चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है और साथ ही वो बीजेपी के लिए मुसीबत बनती जा रही हैं, क्योंकि विपक्ष बार-बार उनके सहारे बीजेपी की घेराबंदी कर रहा है। dblive ki report.